तो दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं नामीबिया वर्सेस यहाँ पर स्कॉटलैंड के बीच में फर्स्ट मैच खेला जाएगा। ये ICC cricket world cup league two यहाँ पर 2019 से 2030 यहाँ पर क्वालिफायर मैचेस है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। दोनों का यहाँ पर फर्स्ट मैच है नामीबिया वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच में। तो इस वीडियो में आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की बेहतरीन से बेहतरीन प्रेडिक्शन बताने वाला हूँ। प्लस स्मॉल लीग में आपको डिफरेंशियल, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कौन से कर लेने वो अच्छी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अब हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूँगा तो नामीबिया वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच में दो मैचेस हुए, ये वनडे मैच है, ठीक है, दोनों के दोनों मैचेस स्कॉटलैंड ने जीते। तो स्कॉटलैंड की टीम वनडे में भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। पिच रिपोर्ट की बात करूंगा तो ये पिच रिपोर्ट जो है यहाँ पर वॉन्डर्स क्रिकेट ग्राउंड, यहाँ पर विंडहोक जो कि एक नामीबिया का ग्राउंड है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। अब ये पिच कैसा है, देखिए दोस्तों, the pitch at the Wanderers cricket ground is balanced pitch, ठीक है, ध्यान में रखना है बैलेंस पिच है। बैलेंस पिच मतलब बैटिंग और बॉलिंग के लिए बहुत ही अच्छा पिच है, मतलब जो भी अच्छा बैटिंग करेगा उसकी यहाँ पर आपको उनको ज़्यादा ज़्यादा यहाँ पर जीतने के चांसेस है, जो भी अच्छी बॉलिंग करेगा उतने उनके जीतने के ज़्यादा चांसेस है। देखिए the average first inning score at this venue is last twenty matches दो सौ तीन रन, मतलब कि टू हंड्रेड एंड थ्री रन यहाँ पर लास्ट ट्वेंटी मैचेस में एवरेज स्कोर रहा है, ठीक है। मतलब देख सकते हैं इतना अच्छा स्कोर नहीं है पचास ओवर में, तो वहाँ पर क्या है कि ज़्यादा ज़्यादा विकेट्स भी आपके यहाँ पर ज़्यादा गिरते हैं। दो सौ तीन रन मतलब दोस्तों बहुत कम स्कोर है। कम स्कोर क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर विकेट्स ज़्यादा गिर रहे। तो आपके टीम में जो कैप्टन वाइस कैप्टन ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर सेक्शंस और यहाँ पर आपके बॉलिंग के सेक्शंस में ही ज़्यादा ज़्यादा रहने चाहिए। देखिए Windhoek is sporting one of the decent assistance for the both batters and bowlers, जैसा कि ऊपर ही बताया था, ठीक है। प्रोबेबल playing11 की बात करूंगा तो नामीबिया देखिए पहले आएंगे यहाँ पर लैकॉक, जो कि इनका रिकॉर्ड रहा है हेड टू हेड बैटिंग में दो मैचेस खेले गए ग्यारह का एवरेज है, इस वेन्यू पे चार मैचेस खेले गए पच्चीस का एवरेज है, इतना अच्छा नहीं है दोस्तों, ये ध्यान में रखिएगा। नामीबिया की जो टीम है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ मिडिल और मिडिल ओवर की जो बैट्समैन है ना, मिडिल बैट्समैन वही बहुत अच्छा करते हैं। इनके जो ओपनर्स है ना कभी भी अच्छा नहीं करते, इनका बहुत खराब रिकॉर्ड रहता है। तो आपकी टीम में देखो सिर्फ ये ना अगर खेल गए तो आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए अच्छे बनेंगे, लेकिन स्मॉल लीग में आपको इनको ट्राई नहीं करना है, ठीक है। लैकॉक भी नहीं ट्राई करना है और यहाँ पर लॉरेंस भी विकेट कीपर के सेक्शंस में आते हैं, उनको भी ट्राई नहीं करना है। देखो दोस्तों आपको मैं इनकी टीम से सिर्फ पाँच और छः यहाँ पर टीम प्लेयर्स रहेंगे जो कि आपके लिए एक बेहतरीन से बेहतरीन पिक्स रहेंगे। अब वो कौन सी डायरेक्ट मैं बता देता हूँ दोस्तों कि आपको देखिए कौन से प्लेयर्स बहुत अच्छे रहेंगे। पहले तो इनके कैप्टन जो कि यहाँ पर जेरहार्ड इरास्मस बहुत ही अच्छा यहाँ पर ये प्लेयर है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। इन्होंने इस टीम के खिलाफ दो मैचेस खेले गए, उनतीस का एवरेज है। इस टीम के खिलाफ भी दो मैचेस में यहाँ पर तीन विकेट लिए। इस वेन्यू पे इनका अच्छा रिकॉर्ड रहता है, पाँच मैचेस में बयालीस का रिकॉर्ड, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये प्लेयर आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन बहुत अच्छी चॉइस बन जाता है और पिछले कुछ यहाँ पर मैचेस में ये बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं अपनी टीम के लिए जिताने के लिए, ठीक है, इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड होता है। अब देखिए इनका जो फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज होता है दोस्तों तैंतालीस का होता है और जब सेकंड इनिंग में आते हैं तो पैंतालीस का, मतलब दोनों इनिंग्स में बहुत अच्छा प्लेयर है। तो आपके लिए captain vice captain first pick इस टीम से रहेगी, ठीक है। अब ये पहला पिक रहेगा। अब जो दूसरा पिक की तरफ जाएंगे फिर से यहाँ पर मिडिल ओवर्स में जो ऑलराउंडर रहेगा जे जे स्मिथ रहेगा, ठीक है। ये player left arm fast bowler है, राइट हैंड बैट्समैन है, बहुत ही अच्छा प्लेयर है।
इस वेन्यू पे देख, इस टीम के खिलाफ दो मैचेस खेले गए, चौपन का यहाँ पर रन बनाया है, सत्ताईस का एवरेज है, ठीक है। हेड टू हेड बॉलिंग की बात करूँ, दो ही मैच खेले, एक ही विकेट लिया है। इस वेन्यू पे सात मैचेस में यहाँ पर इकतालीस का इनका एवरेज है और विकेट्स भी देखिए सात मैचेस में पंद्रह विकेट्स। तो ये प्लेयर दूसरा प्लेयर जो कि आपके लिए फिर से कैप्टन वाइस कैप्टन, मतलब मैं आपको पाँच या छः प्लेयर्स बताऊंगा यहाँ पर नामीबिया की, जो कि आपके लिए ऑलरेडी कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप आपके छः में से यहाँ पर पांच प्लेयर जो है रहेंगे जो कि आपको कैप्टन वाइस कैप्टन ही ट्राई कर लेने स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में। ये दूसरा पिक रहेगा। तीसरा पिक यहाँ पर आपके लिए जे जे फ्राइलिंक रहेंगे, जो कि आपके लिए देख सकते हैं इनका जो ऑनगोइंग परफॉर्मेंस छब्बीस मैचेस में चौबीस का एवरेज है और उनतीस विकेट्स है, ठीक है। अब इस टीम के खिलाफ अट्ठाईस का एवरेज होता है, जो कि आपको पता ही होगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इन्होंने कितनी अच्छी पारी खेली थी, ठीक है। अब हेड टू हेड बॉलिंग की बात करूँ तो एक ही विकेट लिया, इस वेन्यू पे इकहत्तर रन बनाए हैं, ठीक है, सात मैचेस में और छः विकेट्स भी लिए सात मैचेस में, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में देखिए इनका एवरेज होता है सत्ताईस का बैटिंग के साथ और यहाँ पर सेकंड इनिंग में इक्कीस के इक्कीस यहाँ पर होता है। फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग से देखिए दस इनिंग खेले गए, आठ यहाँ पर विकेट लिए और सेकंड इनिंग में सत्रह यहाँ पर पारियाँ खेली है, छब्बीस विकेट, मतलब सेकंड इनिंग में ये बहुत अच्छी बॉलिंग भी करते हैं। तो आपके लिए जो कि इस टीम की तीसरी रहेंगी आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन। और डिफरेंशियल बोलूंगा, डिफरेंशियल आपके लिए ये प्लेयर रह सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा कैसा है, थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है ये। यहाँ पर अगर खेलता है ना दोस्तों तो आपके लिए डायरेक्ट ड्रीम टीम का कैप्टन बनता है, नहीं खेलते है तो डायरेक्ट माइनस में जाता है। तो ये थोड़ा सा रिस्की प्लेयर रहेगा, लेकिन डिफरेंशियल प्लेयर रह सकता है, ठीक है। अब जो आपके लिए दूसरा पिक यहाँ पर बॉलिंग के सेक्शन से रहेगा वो रहेगा रूबेन ट्रम्पलमैन, जो कि आपके लिए बैटिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं, ठीक है। ये प्रॉपर बॉलर है लेकिन बैटिंग भी बहुत अच्छा करता है। टीम के खिलाफ इन्होंने यहाँ पर जो यहाँ पर खेला है, हेड टू हेड बॉलिंग की बात करूँगा तो दो मैचेस में चार विकेट लिए, इस वेन्यू पे छः मैचेस में सोलह विकेट, मतलब हर मैच में दो प्लस विकेट है ही है। तो आपके लिए फिर से यहाँ पर चौथी यहाँ पर पिक जो कि आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगी, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और जो पांचवी पिक रहेगी यहाँ पर बेनार स्कॉल, जो कि एकलौते एक यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, जो कि आपके लिए डायरेक्ट कैप्टनसी पिक बनते हैं, क्योंकि ये प्लेयर बहुत अच्छा यहाँ पर बॉलिंग डालता है, ठीक है। इनके पास ज़्यादा ज़्यादा बहुत अच्छे स्किल्स है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ बेनाल जो स्कॉल जो है ये आपके लिए एक बहुत अच्छा है, आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन पिक रहेंगे। तो इस टीम से आपके लिए पाँच या छः ही प्लेयर्स रहेंगे। देखिए पाँच तो कंफर्म है, बेना शोल्स, रोबन टेम्पलमैन, उनके कैप्टन इरास्मस, जे जे स्मिथ और यहाँ पर आपके जे जे फ्राइलिंग, ठीक है। ये पांच प्लेयर तो फिक्स, जो कि छठा प्लेयर जैसा कि मैंने बताया कि थोड़ा सा रिस्की रहेगा, लेकिन डिफरेंशियल यहाँ पर जेन निकोल लॉफ्टी ईटन, ठीक है, ये प्लेयर रहेगा। और जो आपको ज़्यादा ज़्यादा प्लेयर ट्राई करने ने वो रहने आपके यहाँ पर स्कॉटलैंड के, ठीक है। अब स्कॉटलैंड की देखो काइले कॉट्जर इतने अच्छे प्लेयर नहीं है अभी तक, तो देखो इनका इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है पिछले कुछ मैचेस में। हालांकि पिछले कुछ यहाँ पर पहले पहले इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहता था, जो कि सत्ताईस मैचेस में इनका छत्तीस का एवरेज था, लेकिन पिछले कुछ पारियों में इनका फॉर्म बहुत ख़राब है। लगभग बोल सकते हैं पिछले पाँच पारियों में नौ, दस, अट्ठाईस, तेईस, बाईस, इतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं रहा है। उससे पहले ये बहुत अच्छा खेलते थे, अभी फॉर्म खराब चल रहा है तो इनको आप यहाँ पर ड्रॉप करना है स्मॉल लीग में, ठीक है। प्लेयर के किसके साथ जाना है आपको विकेट कीपर के सेक्शंस में, जहाँ पर मैथ्यू क्रॉस आएंगे सत्ताईस मैचेस में पच्चीस का एवरेज, इस टीम के खिलाफ इनका 28 का एवरेज होता है, इस वेन्यू पे अभी नहीं खेले। फर्स्ट इनिंग में बहुत अच्छा खेलता है as compare to second inning. तो जब भी फर्स्ट इनिंग आती है तो आपको ये एक बहुत अच्छा पिक बनेगा मैथ्यू क्रॉस, ठीक है। फिर दूसरे पिक रहेंगे आपके लिए वेरिंगटन, जो कि आपके लिए दोनों से बैटिंग और बॉलिंग भी कर सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा फोकस इनका जो रहता है बैटिंग पे रहता है, ठीक है। टीम के कैप्टन है ये, तेईस मैचेस में तैंतालीस का इनका एवरेज है, दो विकेट भी लिए, ठीक है। कभी कभी बॉलिंग करते ही head to head bowling batting की बात करूँ तो एक ही रन बना पाए, सिर्फ दो ही मैचेस खेले, इसलिए चौंतीस फर्स्ट इनिंग में, चौबीस सेकंड इनिंग में ये प्लेयर खेला है, ठीक है। देखिए बहुत अच्छा पिक है आपके लिए, मैं बोलूँगा captain vice captain small league और ग्रैंड लीग में ये टीम में आपके लिए पहला पिक रहेगा इस टीम से। दूसरा पिक यहाँ पर जॉर्ज मुनसे रहेगा, तेईस मैचेस में छत्तीस यहाँ पर इनका एवरेज है, इस टीम के खिलाफ अट्ठाईस का अट्ठासी का एवरेज है, अट्ठासी का एवरेज है, ध्यान में रखना। तो दूसरा पिक कैप्टन वाइस कैप्टन इस टीम से रहेगा आपके लिए जॉर्ज यहाँ पर मुंशी, ठीक है। लिस्क जो कि इस टीम का मैं बोलूँगा कि यहाँ पर बेरिंगटन्स और यहाँ पर जो मुंशी, इनसे भी बहुत बढ़िया यहाँ पर सबसे बेस्ट पिक आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे माइकल लिस्क, जो कि मेरे स्मॉल लीग के भी कैप्टन ज़्यादा ज़्यादा चांसेस है यही रहने वाले, ठीक है। अब वो क्यों दोस्तों, क्योंकि देखिए ये प्लेयर बहुत मतलब बहुत अच्छा है, सिर्फ बैटिंग नहीं बल्कि बॉलिंग से भी ये बहुत अच्छा करता है, ठीक है। इक्कीस मैचेस खेले गए यहाँ पर बाईस का इनका एवरेज है। रिसेंट परफॉर्मेंस देखिए हर मैच में विकेट है, हर ये मैच में विकेट लेता ही लेता है, दो विकेट प्लस यहाँ पर आपके लिए बैटिंग से भी पॉइंट्स देगा। तो ध्यान में रखना ये प्लेयर बहुत अच्छा है आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन। बोलूँगा कि इस मैच का पूरे मैच का यहाँ पर बहुत ही अच्छा आपके लिए सेफ पिक रहेगा कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। क्रिस गिव्स ऑलराउंडर के सेक्शन में फिर से इनको कभी बॉलिंग मिलती है कभी नहीं मिलती है, ऐसा यहाँ पर इनका है। तो ज़्यादा ज़्यादा थोड़ा सा रिस्की, जैसे लॉफ्टी ईटन नामीबिया की तरफ से थे वैसे ही यहाँ पर क्रिस गिव्स आपके लिए डिफरेंशियल लेकिन रिस्की पिक रहेगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। बॉलिंग से देखिए शरीफ को आपको साथ में जाना है। इस टीम से आपको सिर्फ तीन कैप्टन वाइस कैप्टन मिलेंगे। पहले रहेंगे यहाँ पर आपके लिए बहुत ही अच्छे पिक लिस्क, ठीक है, ये बहुत अच्छा है। दूसरे रहेंगे आपके लिए मुंशी, ठीक है, बेरिंगटन भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर मैं बोलूँगा कि रिस्क रह सकता है उनके ऊपर, ठीक है। और जो तीसरे प्लेयर्स रहेंगे आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन तीसरे और चौथे जो कि यहाँ पर शारिफ और मार्क what, जो कि बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं, ये दोनों भी आपके लिए एक बहुत ही अच्छी पिक रहेंगे। बस स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में ले मार्क what और शरीफ को आपको टीम में लेना ही लेना है, ठीक है। बाकी तो देखो हमजा ताहिर एक आपके लिए लेग स्पिनर है, ठीक है, वो आपके लिए एक बहुत अच्छा यहाँ पर प्लेयर बन सकता है। दो मैचेस में पाँच विकेट यहाँ पर लिया है इस टीम के खिलाफ, तो इस टीम के खिलाफ तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पर वॉट और यहाँ पर शारिफ इनको भी विकेट जा सकते हैं, लेकिन आप इनको यहाँ पर ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, ठीक है। अब देखो ज़्यादा मैं आपको बताता हूँ कि top picks head to head भी बहुत अच्छे हैं और वेन्यू भी बहुत अच्छे हैं। ऐसे कौन से प्लेयर है, पहले तो जे जी इरास्मस नामीबिया के कैप्टन, इनको बहुत अच्छा चॉइस है, और रूबेन ट्रम्पलमैन, ये दो प्लेयर जो है आपके लिए बहुत अच्छे चॉइस बन जाते हैं। स्मॉल लीग की बात करूंगा तो स्मॉल लीग में मैंने टीम में देखो स्मॉल लीग के टीम में मेरे आज के क्या जो कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले, ठीक है, पहले तो यहाँ पर फ्राइलिंक जो मेरे कैप्टन रहेंगे और वाइस कैप्टन जो है रिलिस्क, ठीक है। आप यहाँ पर कन्वर्ट भी कर मतलब कि रोटेट भी कर सकते हो इनको कैप्टन वाइस कैप्टन, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। बाकी चॉइसेस जैसा कि मैंने बताया था आपके लिए इनके टीम से इरासमस है, मुंशी, ठीक है, आपके लिए वॉट और शारिफ, ये आपके लिए बाकी का और बहुत अच्छे चॉइसेस है, ठीक है दोस्तों। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आप प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.